सर्दियों में हम सभी चाहते हैं कि कोई ऐसा ड्रिंक हो जो ना सिर्फ हमारी इमिनिटी को मजबूत करे बलकि हलकी फुलकी सर्दी खांसी से भी बचाए और अगर थोड़ी बहुत सर्दी हो भी जाए तो उसको ठीक भी कर दे कुछ ऐसा हो जो एंटी ऑक्सिडंड भी हो यानि कि उससे टॉक्सिंस भी रिलीज हो जाए जो खाना खाया उसे डाइजिस्ट कर दे यानि डाइजिस्टिव भी होना चाहिए और साथ ही टेस्टी तो होना ही चाहिए बस इन सभी गुणों वाली आज जो चाय मैंने आप सब क पनाने के लिए मैंने एक पैन को गैस पर रखा है और इसमें मैं लूँगी दो कप और आधा कप यानि कि टू एंड हाफ कप धाई कप पानी तो यह पानी जो हमने लिया है इसे हमें बॉयल करना है तो बॉयल करने के लिए पहले गैस को आन कर देते हैं और अब इसे कवर कर के हमें पानी में उबालाने का वेट करना है और अब इस बीच मेरे पास एक खरल है, और खरल में में ले रही हूँ एक बड़ी लाइची यानि की ब्लैक करडमम, और एक इंच का मेरे पास बालचीनी का टुकडा है यानि की सिनअमन, अब मैं इसमें ये जो मैंने इसमें खड़े मसाले लिये हैं बड़ी इलाइची, लॉंग, दालचीनी इन सब की तासिर काफी गर्म होती है और ये सर्दी से बहुत रहात पहुचाते हैं इसी के साथ ये जो दालचीनी है ना ये शुगर लेवल को बैलन्स करने में मदद करती है अजवाइन ठंड से बचाती है और हमारी चाय में ये बहुत ही बढ़ियां सा बहुत ही अरोमेटिक सा फ्लेवर लेकर आएगी ये सारे मसाले जब थोड़ा से क्रश हो जाएं तो इसमें एड़ करेंगे आधा इंच अद्रक का टुकड़ा अद्रक नासिफ डाइजेशन में हल्प करता है बलकि जो खासी है सब्दी है इसमें बहुत जादा रहा देता है बहुत आराम पहुचाता है और इसके लावा डाइजेशन में तो ये हल्पुल होता है और चाय का टेस्ट भी बहुत बढ़ा देता है तो इस तरह से देखिए हमारे सारे मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से क्रेश हो करके तयार है यह इदर क्या हो रहा है यतिनी इनरजी निकल रही इस टीम में कि लिड को हिला कर रख दिया है यह बहुत तेज बॉयल आ रहा है तबी तो जेम स्वाट ने पूरा इंजेन ही में ना डाला लेकिन हम क्या करेंगे कि इसी पानी में जिसमें खुब सारी भाप निकल रही इसमें एट कर देंगे अपने वज़ी क्रेश्ट कीवे मसाले और यह मेरे पास कुछ तुलसी की पतिया है तो इसे मैंने बहुत अच्छे सा धुल लिया है दस बारा तुलसी की पतिया है यह और इस तरह से तोड़ करके मैं इसी चाय में डाल दूँगी और बस इसका लिड लगाएंगे और इस बार इसका जो फ्लेम है ना हम लो रखेंगे यह तो फिर से लिड भागना शुरू कर देगा बस चार से पांच मिनट भी यह जो सारे मसाले है ना इनका फ्लेवर और इनका सारा अरोमा इसी चाय में रिलीज हो जाएगा तो बस यह देखिए पांच मिनट के बाद यह बिल्कुल गोल्डेन सी हमारी बढ़ी आसी चाय बहुत ही अच्छी इस विए से तुल्सी की बहुत ही रिफ्रेशिंग सी स्मेल आ रही है और अब यह है रेगुलर वाले टी लीफ्स यानि की चाय की पती जो हम रोज चाय में डालते हैं इसे हम इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे नहीं तो चाय का असली फ्लेवर इसमें दब जाएगा खतम हो जाएगा और बहुत ही रिफ्रेशिंग से फ्लेवर के लिए और इमिलिटी को बूस्ट करने के लिए हम इसमें एड़ करेंगे 3-4 ड्रॉप्स ओफ लेमन इससे जादा नहीं डालना है यह तो टेस्ट खराब हो जाएगा और अगर आपको मीठा पसंद है तो आप एक चमच चीनी डा दीजिए और अगर नहीं डालना तो मज़ डालिए तो मैं अपने लिए मीठा पनाती हूं और अपने साब के लिए बिना चीनी का बनाती हूं इसमें गुर्ड नहीं डालेंगे हम नहीं तो यह वाला टेस्ट नहीं आएगा और ना यह वाला कलर आएगा तो बस इसी तरह से इसे सर्व करना है हमें जो चीनी वाला कप है उसको आप इस तरह से स्टर कर सकते हैं इससे शुगर डिजॉल्व हो जाए और बस इस बढ़ियां से ड्रिंक को आप एंजॉय करिए ये ना सिर्दी खांसी बगाने हैं मददगार है बलकि ये बहुत ही बढ़ियां इम्मिनिटी अपने निकाल सकते हैं और सर्दी खांसी को तो में तो ये बहुत ज़ादा आराम देता है तो तीन से चार बार आप इसे आराम से दिन में पी सकते हैं और कोई नुकसान करने वाली चीज़ नहीं बहुत ही फायदे का है बहुत ही अच्छा है आज की रेसिपी आपको कैसी कि मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा अपना फीड़ बैक मुझे जरूर दीजेगा मैं आपसे फिर मिलूंगी किसी दूसरी वीडियो में किसी दूसरी रेसिपी के साथ तब तक अपना खयाल लगिए थैंक्यू और बाइबाए